हमारे बीच है आज राज महिला आयों की अद्दच्छा डाक्टर बल्पता चोहां जी जो कि आज शत्री मासवा के कार्कम में मेदावी छात्रों को पुरुस्कत करने के लिए आई हुई है कि क्या कुछ महिलाओं के लिए वो कर रही है महिलाओं की उत्पीडन से बचाने के सवाल है तो मुझे लगता है कि अगर में केंडर सर्कार या उत्तर प्रदिर सर्कार की बात करूं कि यहां भी बहुत अच्छे काम हो रहे हैं तो लेकि फिर भी हम बहुत मरी टीम है जो भी जहां की जरूरत होती है कि वह वह पुश्त ही है और कि कि निदेश दी जाते हैं उसका समाते हैं बगता जी आगरा जोन में बहुत में तो अनुप अपरेसं जाग्योती उसके तहर्त महिलाओं को यह सिखाया गया कि वह किसी की ढाल न बने जूटे मुकत में महिलाओं के नाम से जो कराई आते हैं महिलाओं बी उतकित हुती है और पुरा समाज भी उतकित होता है इसपर आप क्या करगे जी पलब को अब कमा मताना चाहूंगी कि जो मेरा पहला कारिकरम है पीला स्यूट मेरे चारिकंडर्ा काज़े है वहा है अवेर्नेस के लिए अगर मेड़ाओं के जो अगर वेर्नेस जिसमें पर ब्लाओ किस तरप इन सब मीटिमों करेंगे। अभी तक यह होता है जैसे कि पहले शेहरों में यह सब चीजा होती थी बड़ लगता है कि शेहरों में अवेर करने के उपने ज़रूरत नहीं है। तो अभी जब नीचे के साइड में जाने की ज़़र तो निक्षित नुप से हमारी करफसे भी अवेर्नेस के चलाई जाएंगे और बैठके भी बड़े-बड़े सेमिनार होंगे जिसमें हमारी बहुत सारी जीतिव चुर्षा हैं जितना हैं और इसके लिए बहुत जली बहु तो इसमें आपका जो महला आयोग है जो आपने भी इसका प्रण किया है तो क्या आप इसमें सुधार करेंगे कि बहुत पहले से चला रहा है वह सी चीज़ें जो अपडेट होनी चाहिए वह आप क्या कहने है कि मुझे नहीं लगता कि कोई चीज़ यसी है जिनको अपडेट करने की जोड़त है लेकिन अगर कुछ है भी तो वह निश्यक्रूप से कि जब मैं कारला पहले टाइम बैठी तो मैंने निकाला सारी चीज़ों को देखा कि कि दो साल से गठन नहीं था महिला आयोग का तो वह यसा नहीं होता कि कोई दोसी है और बच जाएगा तो से जब मिलती है पर फिर भी अगर इतने सख्त कानूं के बाद भी खटना गटित होती है तो मुझे लगता है कि वहां कहीं नगे विकृत मांसिता के लोग हैं कि जो इस तरह की खटनाओ को का अंजाम देते हैं यह उन् कि कहीं नगें यह विकृत मांसिता का एक इसमें और बलकि मैं तो थोड़ा सा अलग खटके यह भी कहना चाहूंगी कि कहीं मुझे कुछ थोड़ा बहुत शोचल मेडिया का भी बहुत नगाब लगता है और यह मैना भी एक प्रेस से ही लोग थे वहां भी मैंने यह कहां कि कि जो बाइयां चीजें जो मुबाइल पे हैं जो चोटे बच्चे हैं यह कोई भी और आजकल खोलते हैं कुछ भी उसमाज देने का काम करने के लिए लेकिन जहां जानकारी नहीं है महां शोच इस तरह की पावंदिया जरूर लगने चाहिए आपने बहुत अच्छा मुद कि अपरादों में सहाइक बनता है बहुत पहले कुछ पॉन वेब साइट को लेकर गॉर्मेंट ने डिसियन किया था कमानी नहीं लोग लगाई थी लेकिन अभी भी पॉन वेब साइट चल नहीं है जो तो देखकर मुझे लगता है टीनेजर से स्कूल के चात चात रहे हैं तो क्या इस तरह की जो कौन वेब साइट से बिल्कुल बंद होनी चाहिए कि यह कोई मतलब नहीं होता कि कि आज बच्चों के पढ़ने के लिए मुबाइल पर नेट भी जरूरी होता है मुबाइल और लैप्टॉप भी जरूरी है पर बच्चे होसे ना समझ होते क्योंकि क जरूरी कि दिमाग लगा लेते हैं वजाए पढ़ाई कि तो कहीं नहीं करें पर भी जरूरी है कि प्रदेश में भी आप यह महिला आयों की अध्याच है तो क्या सरकार को ऐसा तंत्र विक्सित करना चाहिए जिससे इस तरह की जो और वेब साइट से जो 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 को या समाज में न भेले पाएं तो क्या सरकार को या सब्सक्राइब करें जिससे इतना रोग लग सके हैं अभी कलकेटा में एक मेडिकल कॉलेज की डॉक्टर की उसके साथ जगन ने घटना हुई जिसका आज माने मोहर भागाज जीन अपने बासमें भी चिक्र किया है समाज में अची धटनाए निश्यू जूट से कलंग है एक बार बलात कारियों के लिए फांसी की भी मान की जा चुकी है और पुरा हमारा देश इस बात को लेकर उपड़ेलित है तो क्या आप मानते हैं कि बलात कारियों को फांसी की सजा होनी चाहिए बेरकल होने चाहिए आ कि तो कौकता की बात को जर जाना होने आप तो कौकता है तो को सजा का प्रवेदान है और तुरन निको सजा मिलती भी है तो कौकता की भुर होन की जो अचे हम गबता है जिसको की हाई लाइट उन माप uhud alcohol to laptop का अधर अज जो डेक लेर आगा अरु जो डेकल कालिज की तो वहां तो एक बहुत ही बहेंकर सी इसकती है, जिसको मैं कहना चाहूँ हूँ, पर अगर उतर प्रदेश की बात की जा तो निश्यत रूप से हिहां दोस्यों को सजा मिल रही है, और इसका प्राविदान भी है, मैं तो जहां यहां इस तरह की केस होते हैं, तो वहां कहीं न कहीं बिक्रित मान सिखता है, उसमें रहती है, अदरवाइस तो जान पूछ के तो कोई इस तरह के काम करने की कोशिस उत्तर प्रदेश मतर नहीं करेंगा, तो वहां बड़ा आरूप लगाया है, आपका इस सारा ममता, अनरजी की तरफे, उसी सरकाल की तरफे, तो वहां दो कि मैं क्या ही बताओं कि क्या हालत हो रही है, आप देखेंगे बंगाल में जाके, उरे बंगाल की बात करेंगे, तो मुझे लगता है कि जनता को भी सोचना चाहिए कि हमें क्या करना है, और जनता कुछ समझना रहा है, जनता देखती भी और जानती भी है, पर वजह क्या है क्यों जंगता इतना सहरी है यह समझ में नहीं आ रहा तो मुझे लगता है कि वहां भी अवेर्नेस की जुरूरत है और वहां कुछ नो कुछ ऐसा होगा कि जो बदलाप होगा जल्दी अभी जब आप यहां राजमेलायो के अध्यच पने ते खुड़ा सा रिस्प्यूट भी अपानाया आदम ने इस्पद्थ निनी से मना कर दिया पादेश का और काफी बाद में मानमोबॉल के बाद मी मानमुल मैं मनमी तो अब कैसा महूल है आपकी बाची तूती है इस अब सामान जी से लाए है दिख यह तो मैं आप्रीके महत्तिन से सुन दुग है और बदस जै इनका साब कहना है कि मैलाओं के प्रति होने वाले अपरादों में कड़ा कदम उठाना चाहिए कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए इनका ये भी कहना है जो बहुत बड़ी बात नोने कहिए कि जो कौन वेब साइट ने जो इस तरह की विक्रत मान सकता पहलाती है इन पर भार एबी पी गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी